यहीं पर हमारे पास एक और टॉपिक आएगा कंपाउंड इंट्रस्ट तो उनों में क्या फर्क है वो समझ लीजे छोटे-छोटे से कुश्टन से स्टार्ट करेंगे और जितनी डिटेल हो सकती होगी वो सारी कुश्टन करने की कोशिश करें बिल्कुल स्टेप बाइस्टेप जिससे कि आप बिल्कुल यह मान के चल गए बहुत सारे बच्चों को टर रहता है यह मैट्स नहीं है मैंशा सब बच्चों को यही कहता हूं जो एंट्रेंस एक्साम की प्रिफिशन कर रहे हैं चाहिए वह यह सारे सिंपल केल्कुलेशन देली लाइफ कैल्कुलेशन तो इस पर इतना ही इस्ट्रेस देना है और यह हम सब यूज करते हैं ठीक है अपने डे प्रिंस देखेंगे फिर के कुश्चन साथ है अगर मैं आप से कहूं कि सब्सक्रों हमने अंड्रेड रुपीज जो है किसे से उधार लिए वित्री टम्स तो हम सब जानते कि वह यह जो उधार लिए इसको फ्रिंसिपल है ठीक है उस पे वह इंट्रेस्ट ले रहा है कितना इंट्रेस्ट लेगा है माली जिए 10% पर यह ले रहा है यह मर्य परस ठीक है तो हंड्रेड का 10% दसी रुपे होता है अगर उसने एक साल के लिए लिया है यह ताइम हो गया हमरे परस प्रिंसिपल ठीक है सर रेट ओफ इंट्रेस्ट यह मारा आर हो गया और यह बस टाइम अगर उसने एक साल के लिए लिया है तो उसे 10 रुपे इंट्रेस्ट देना पड़ेगा तो हमारे पास जो टोटल अमाउंट बनेगा जिसे हिंदी में मिश्रदन कहते हैं मूलदन और मिश्रदन तो वो 110 रुपे बढ़ेगा 110 रुपे अगर उसी ने दो साल के लिए लिया होता है तो अगले साल के लिए 10 और देना पड़ता है या दो साल का अगर हमें बात किया दूँ तो टोटल 20 देना पड़ेगा तो आपका जो अमाउंट हो जाएगा वो 120 होता है अगर आपने तीन साल के लिए लिया है तो आपको 30 रुपीज प्लस 10 और कर दीजे या टोटल जो है आप 30 कर दीजे तो आपका अमाउंट जो है वो 130 होता है पुल मिला के बाद यह है कि हर साल आपको सेम इंट्रेस्ट देना यहां भी टैन यहां भी टैन यहां भी टैन यहां भी यह सिंपल इंट्रेस्ट अगर आप बात करते हो compound interest थी तो compound का मतलब combine कर देना ठीक है combine इंट्रेस्ट इन प्रिंसिप एक साल के लिए दोनों का अभी भी सेम रहेगा दियान से देख लिए सो रुपए आपने उधार लिए 10% पर एयर लिया ठीक है 10% अंडेट का 10 रुपीज होता है आपने कहा एक साल के लिए तो ठीक है आपको 10 रुपए देने हैं आपका एमाउंट हो जाएगा 110 तो एक चीज़ तो यह ध्यान रखना जब हम कोश्चन करेंगे फिर दुबारा से बताएंगे कि चाहे सेंपल इंट्रेस्ट हो चाहे कंपाउंड इंट्रेस्ट हो वन इयर के लिए दोनों सेम रहते हैं दोनों में कोई फॉर्क नहीं होता है फर कहा इसका 10% देना है 110 का 10% 11 रुपीज होता है तो मेरा अमाउंट अब एक सो बीस नाओ के 121 हो जाए अगर आप तीसरे साल के लिए लेते हो तो मेरा जो प्रिंसिपल है वो 121 रुपए है इसका जो 10% होगा वो 12 रुपए 10 पैसे होगा तो जो आपको इंट्रेस्ट देना है व 133.10 हो जाए तो यह हमारे पास है इसको दूसरी तरीके से हम क्या कैल्कुलेट कर सकते हैं ध्यान से देख लिजे आपको 100 रुपए पे तो इंट्रेस्ट देना ही देना है 10% प्लीज ध्यान से देख लिजे ठीक है तो 10% हो गया 10 जो इंट्रेस्ट आया था उस पे भी से आपका वह हो जाएगा 11 तो इंट्रेस्ट ओन इंट्रेस्ट इस दोनों का कुछ परक्ष समझ में आया आप सब बच्चों को कि आजी सिर्ट इंट्रेस्ट क्या है और सिंपल इंट्रेस्ट क्या है सिफ इतना सा है कि चो आपका एक साल के बाद अमाउंट आ रहा है चीक है एमाउंट टोटल एमाउंट जो मिक्स्ट आमाउंट आपका आफ्टर वन यह जो मिश्दन है जिसे हम कहते हैं इस प्रिंशीपल फूर नेक्स यह इस पर भी अमारे पास कुछ दो खेर यह मारे पास है अब अगर हम बात करते हैं सिंपल इंट्रेस्ट तो हमारे पास है एक प्रिंशीपल होगा एक रेट ओफ इंट्रेस्ट होगा एक टाइम होगा और उस पर फिर हम सिंपल इंट्रेस्ट कैल्कुलेट करें और एक हमारे पास होगा अमाउंट तो अमाउंट हमारा हो जाएगा प्रिंशीपल ब्लस सिंपल इंट्रेस्ट आप सब बच्चों ने formula पड़ा है, simple interest is equals to P into R into T opponent, ये आप सब बच्चों ने formula, आप ज़रा धियान से देख लीजे, जिसमें भी आपके पास formula होते हैं, तो आपको ये चेक करना है, कितनी values इसके अंदर, एक simple interest है, एक principle है, एक rate of interest है, एक time है, तो ये चार चीज़े हैं, तो CDC बात ही है, तीन given हो, और चौत ही को आपको निकाना हो, तो सारे questions बन सकते हैं, किसी में principle दिया हो, rate दिया हो, time दिया हो, simple interest निकालना हो सकता है, simple interest, principle rate दिया हो, time निकालना हो सकता है, तो पहलेुंगे, निकल वाएंगे, किसी में आपिसे माज कहीं परिंसिपन और अगर अग्वाँदी निकल वाएंगे। तो पहली इन दोनों का यूनिट से वोना चाहवे इन दोनों का यूनिट सेम का क्या मतलब है रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है टैन पर सेंट पर एनम या पर इयर चीक है से यह मारे पास है तो प्लीज ध्यान से देखिए जो आपका टाइम है है वो यहां इंडिया होना चाहिए जिय अगर यहां आपका तो टाइम भी आपका अजय नहीं से बन्साजम कर निकाले हैं अब यहां तो यह मनत में करे रहा है तो दोनों को सेम करना पड़े या तो मन्त को येर में change करिये या rate of interest को per year की जगे पर month करिये दोनों बतारहों मैं आपको अगर हमें month को year में change करना है तो क्या करेंगे बही मंत को यह में करना हो तो क्या करेंगे 12 से क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे ठीक है तो 6 बाइटुएल का क्या मतलब हो गया है 1 बाइटु यह तो 6 मंत चोंद है वह आधा साल होता है होता है ना सर दूसरा हम यह कह रहे थे 10% पर चीक है एनम तो इसको हम क्या कर देंगे यर में 12 मंथ होते हैं तो इसको हम कर सकते हैं 10 आपकी मर्जी है या तो रेट ऑफ इंट्रेस्ट को 12 से डिवाइड करें या अपने मंत को 12 से डिवाइड करके यह में चेंज करें तो यह आपके पास औक्षन तो हमारे पास जहां पर भी इस तरह का आएगा तो उसे हम चेंज करें देख चोटे-चोटे से कुश्चन है बिल हुआ हुआ है हुआ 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 है कर र सबक्ड़दी बुद्टें में पासे चलता है कर दो कि यह मारी पास्ट कोश्चिन कि आप से कह रहे हैं इन वाट टाइम तो इस कोश्चिन में टाइम निकाते हैं 1200 विल विकम 1450 तो आपका प्रिंसिपल दिया वाएं इंपॉर्डन चीज यह हो दिये क्वेश्चन से आप क्या क्या एक्स्टर्ट करते हैं इन फॉर्मिशन क्या लेते हैं विल विकम 1450 यह आपका अमांड है रिट ओफ इंट्रेस्ट आपको दिया वाएं त्वेंटी परसंट दिया वाएं पर रहे हैं तो आप से करें वाट ताइम त्वेंट्रेस्ट विल विकम 1450 वैं अन्यूल रेट आप इंट्रेस्ट पर रहे हैं अब यहां हमारे पास क्या है त्यान से आप सब बच्चे देख लीजिए हमारे पास जो फॉर्मुला है वो सिंपल इंट्रेस्ट का है अगर आप यहां चेक करेंगे तो यहां अमारे पास कहीं पे वी इंट्रेस्ट नहीं दिया वाएं तो आप क्या करेंगे सिंपल इंट्रेस्ट निकालेंगे कि सिंपल इंट्रेस्ट कैसे निकालेंगे कोई बताएगा आपका जो एमाउंट हुआ है वो फॉर्टीन फिफ्टीव है चौदा सो पचास और आपका जो प्रिंस्पिल था दो सो रुपए है तो यह जितना भी एक्स्ट्रा है वह आपका इंट्रेस्ट है तो इसका वाला फॉर्मुला कंपाउंड इंट्रेस्ट में होता है सिंपल इंट्रेस्ट में नहीं होता है तिक है अमाउंट वाला सिंपल इंट्रेस्ट में क्या है थी प्लस सिंपल इंट्रेस्ट यह है तो इस यह वाग है जो कंपाउंड इंट्रेस्ट का अमांट का फॉर्मुला ह यहां आपके पास क्या होगा 1450-1200 कितना हो जाएगा 250 रुप तो इसका मतलब आपका इंटरेस्ट कितना है 250 अधर ट्रिंस्पल कितना था 1200 रेट कितना है 20 परसेंट टाइम कितना है नहीं मालूँ अपॉन अब जितनी जल्दी आप calculate कर सेखें आप कर दीजिए 100 से तो यह 100 गया ठीक है जी इस 0 से यह 0 गया और क्या रह गया कुछ भी नहीं हमारे पास तो हमारे पास आ गया 25 वाइव वाइव ट्वेंटी-पूर जी यह हमारे पास है ठीक है जी कि देखिए कुश्चन होड़ी पिटे आवाज नहीं करेंगे यह देखिए तो आपको जो मैंने आप से का फॉर्मूले में चार चीज़े होती है है उसी हिसाब से आपको देखना है कौन से तीन गीव है इस कुश्चन में क्या दे रहा है इस सम एट सिंपल इंट्रेस्ट और परसेंट पर है न तो क्या दिया है वो देख लीज़े रेट दिया है सब्सक्राइब अभी फिलाल प्रैक्टिस कर रहे हैं इसलिए सारी चीज़े लिख रहे हैं वर्ना जब हम प्रैक्टिस कर चुके होंगे तो हम डारेक्ट आंसर देंगे जादा-जादा जाद 10 सेकंड के अंडर इससमेट सिंपल इंट्रेस्ट पर एनम अमांट्स हो रा ए धिरी वन तू जीरो जाए आप से कह रहा है फाइंस्व संट्रिंस्पल निकाओ अब प्रिंस्पल हमें मालूग नहीं है प्रिंस्पल हमने कहां पी यह सपोस्पोस करूं कि अमाउंट हमारा 312 0 है वोई मुझे बताएगा सिंपल इंट्रेस कितना होगा अगर अगर अमाउंट हमारा 312 0 है और प्रिंसिपल भी है तो सिंपल इंट्रेस्ट क्या होगा अभी तो बताया था आपने अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर देते हैं चाहे वो प्रिंसिपल नंबर में दियावा हो चाहे वो प्रिंसिपल वैरियेबल में दियावा यस और नो आपका एमाउंट कितना होगा है कवराना नहीं है मैं भी आप से का था डेली लाइफी कल्परेशान नहीं है हमने आप से का था था हमारे पास सो रुपए ते और वो हो गए 3,120 होगा हुद है तो कितना इंट्रेंट लगा इसमें से इसको माइनस करेंगे अब अगर बरस में है तो नंक आइंबर माइनस करें आगर वह इसकों सीदा सीदा 5, 4 जा 20, 20 से यह आएगा 5, 5 को यहाँ multiply कर दीजे, 3, 1, 2, 0, into 5, 5 को यहाँ भी multiply कर दीजे, 5P is equals to P, 5P को इधर लाएगा, तो यह हो जाएगा 6P, 3, 1, 2, 0, into 5, 6 से डिवाइड कर दीजे, 6, 5, 30, 6, 2, 12, 500, 5, 20, into 5, तो principle कितना आजाएगा, 5, 0, 5, 2, 10, 25, 1, 26, कितना आगिया principle? 2600, 2600, that's it, यह मरबास, छीक है जी कुछ थोड़ा बस मज़मे आ रहा है? यह मरबास, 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 साहिल साहिल यादव जी आपको आवाज आ रही है हमारी हलो साहिल आपको आवाज आ रही है कि यह सर् पहले तो SIMPLE QUESTION आईए कि बैंक The Enjoy कि इसमें प्रिंसपल निकालना रहा किसी में निकालना अगए किसी में रृट निकालना वगा सबसे पहले तो इसी तरह के कमश्यां सी क्राक्तिस करी चुटपेड खिर्शन और मैं हमेशा यही कहता हूं कि दौर नहीं लगाने हैं दौर लगाएंगे तो नुक्सा दो सुकून से पढ़ना है आज आप तीन कोश्चंस सौल करना सीख गए वह बहुत ज़्यादा अच्छा है कि तीन में से एक आगे तो मज़ा जाए और मैं करता है क्या हूं हमेशा लिया दखेका इतने भी मतलब कोश्चंस होते ह कॉश्चंस के साथ साथ पिर जो एक्जाम्स में आए है कुश्चंस करते हैं जिससे की आपको लेवल ओ एक्जाम्स पता रहें सबसे जाधा जरूरी एंटरेशक्स में इसाप्टिशन मीई ज़रूरी है कि मुझे क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है क्या लेविल पर लेजा सकते हैं उसी को फिर आप टैट लेविल पर ले जा सकते हैं परसेंटेज को इस इंपल इंट्रेस्ट नहीं लिमिट लगानी जरूरी है कि मुझे किस लेविल तक अपनी प्रिफिशन रखने अब जैसा ये दिया वाई जो मैंने अभी आप से कहा था आपको ध्यान ये भी रखना है कि जो हमें दे रहा है वो क्या दे इंफॉमेशन जो हमें चाहिए हमने सबसे पहले का है टाइम और रेट इनका यूनिट से होना चाहिए वड़ना कैलकुलेशन में गड़बर हो जाएगी ये टेक्स थ्री थाउजन प्रॉम दी जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है वो थ्री थाउजन किससे लिया है किसने लिया हमें भी फिलार उसकी जुरुक नहीं है वो टू इयर्स जो हमारा टाइम है वो टू इयर्स का है अट रेट ऑफ तैन पर्सेंट रेट जो दिया वा है एन पर्सेंट हाफ यर्ली दिया वाय ध्यान दिया है यहां एयर्स हैं और यहां अप्यर ठीक है वाट इमाउंट विल पी पेड बाइए टू इमाउंट भी पार एमाउंट हम तब निकालेंगे जब हमें सिंपल इंट्रेस्ट बता होगा फिरम प्रिंस्पल में इंट्रेस्ट को एड कर देंगे हमारा अमाउंट आजए तब य या तो आप इयर्स को चेंज कर दीजे हाफ यह कोई बच्चा मुझे बताएगा एक साल में कितने हाफ यह होते हैं और दो दो होते हैं आधे-आधे अगर होगे तो टू इंटू टू पूर आप यह हैं इस तरीके से अगे समझवें या फिर अगर आपको छे महिने में टैन परसेंट देना पड़ रहा है तो साल में कितना देना पड़ेगा आपको टूंटी परसे आप इसको डू से मल्टिप्लाइब कर दीजे टूंटी परसेंट पर यह तो चॉइस आपको करना एक ही है दोनों नहीं तो एक ही करना है तो बस यह आपने कैल्कुलेशन कर ली अब आप सीधा इंट्रेस्ट निकाल लीजे सिंपल इंट्रेस्ट इस इक वर स्ट्रू प्रिंसिपल रेट यह तैनी ले लेते हैं टाइम और हाफ यह कर लेते हैं अपोन हंट कर तो में काम यह है जब आप ज्यादा सीख लेंगे इसकी स्पीड बन जाएगी तो आपको सिफ इतना ही लिखना होगा यह तो मैंस आपसे इंफॉमेशन लेना सिखा रहे है तो हमारे पास क्या आएगा सौल भी करना सीख लिए एक एंसे टिरी फोर्जा ट्वेल ट्वेल हंड्रेड आपका इंट्रेस्ट होगे है तो हमारे पास क्या है हमारे पास यहां से आ गया प्रिफाउजड प्रिंसिपल ट्रीफाउजड प्रिंसिपल लॉड्ट वैल हंड्रेड इंट्रेस्ट तो कितना आ गया वह है अगर कितना आया आपको दोनों चीदे नहीं कर रहे हैं आपने कभी 2400 जोल लिया हो तो आप टाइम को भी डबल कर दें और रेट को भी कर दें नहीं एक को करना है यह तो आप रेट को कर लीजिए यह में याप टाइम को कर लीजिए फाफ यह तो हमारा अमाउंट हो जाएगा 4200 समझ में आ रहा है यह सब्सक्राइब कर रहा हूं यूट्यूब पे डाल देता हूं तो उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा दूसरी बात यह जो मैं लिख रहा हूं ठीक है तो यह लिखावा भी PDF आपके गुरुप में डाल दूंगा तो आप आराम से इसको नौट कर समझने कि उसमें रही है कि हां कहां से क्या होगा है ऐसे नौर्मल सिंपल इंट्रेश निकालके दस परसंट के रेट पे उसको चार से मल्टिप्लाइब नहीं कर सकते हैं कि अधर निकालके लेकिन टाइम कितना लोगी ताइम टू एर तो यह कैसे लोगी है कि अधर कर देंगा तो प्र फाद में पॉर से भी मल्टिप्लाइब कर रहे है तो आपने कर दिया पूर से हूं हम असलिए है सिंपल अचा दूसरी बात है इतना आप अपने आपको बेसिक रफ को पूले मेरा फॉर्मूला भी अपों हंट्रेट है तो पी कितना है आर कितना है ती कितना है वो रखें यह मत करिये कि मैं कैल्कूलेट करके उसे बात में दो से गुना कर दूगा चार से अपना common sense मतलगाईगे वहीं हम उलज जाते हैं हमें तो सीधा एक फॉर्मूला बता है simple interest is equal to PRT upon untrack बस हम उसी पर ही calculate करें फिर नहां में अपने करशे logic लगाने की जरूरत नहां में कोई trick सीखने की जरूरत नहां में shortcut सीखने की जरूरत बहुत सारे YouTube पर गॉत प्रिक्स तिखाते हैं मैं मना करता हूं कि पता चला एक चैप्टर के गर बीज टीक है और बीज चैप्टर ने तो 400 ट्रिक कैसे याद रखो के सराव उसका सिंपल बेसिक रखना है कि अलोग देखो एक कुश्ण हो देखो यह हमारे पास है अमीट टेक सम लोन फ्रों अकाश पूर टू यह एड़ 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 पाई पर संट पर रहे ला अमीट टेक सम लोन तो दाट इस प्रिंसिपल हमें नहीं मालों और इसी तरह से सीखना भी क्या आप अपने क्वेश्टन को कैसे चोटे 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 अरे आवाज नहीं पीज पीज आले आवाज नहीं देखे आकाश पूर टू यह तो टाइम क्या हो गया भई एट रेट ओफ फाइव परसेंट पर रहा है नहीं एड आफ्टर टू यह तो टू यह तो टू आपकाश तो उन्होंने जो पे किया है यह तेट इस सिक्स्टी सिक्स हंड़े रुपी ठीक है फाइंड दा इंट्रेस्ट पेड बाई अमित इंट्रेस्ट निकाले अब अच्छी बात यह है ना में इंट्रेस्ट पता है ना में प्रिंस्कल पता है ठीक है सर तो अब हम क्या करेंगे हम तो इंट्रेस्ट ही निकालेंगे लेकिन इंट्रेस्ट हमारा क्या होगा आपको जो लिखना था वो यह लिखना था माइनस प्रिंसिपल इस माइ इंट्रेस्ट प्रिंसिपल रेट मेरा 5% है टाइम मेरा 2 है अपोन हंड्रेट बताओ ये बात समझ में आई या नहीं है अगया अगया अब आप सौरो 5-10 कम से घर हो पिटे आपको सिभी इतना लिखना था देख लो कितना लिखना था प्रेट पर पर ही इतना लिख्या आप सौल करके आंसर शीट में मापके इतना सा लिखना जितना मैंने बॉक्स बनाए अब करो 5-10 10-10 तो यह 10 जाएगा यहां तो यह आपके पास आजाएगा 6600 एक जिरो और माइनस 10P is equals 2P अब मैं तो calculate ऐसे कर देता हूं कि यह 10P इधर आएगा तो इसकी जगे हो जाएगा 11P yes or no? Yes. ठीक है और 11 से आप cancel करोगे तो यह हो जाएगा 6 और 6 की हो गई 3000, 30 तो principle कितना आगया भई? बताओ? 6 और भई calculation समझ में आई हमारी या नहीं आई? जितने steps आप कम लिखेंगे जितने steps आप कम लिखेंगे जितनी lines आप कम लिखेंगे उतना आप time बचा लेगे जितना आप time बचा लेगे उतने questions आप जादा attempt कर पाएंगे लेकिन paper tough होना competition में अच्छा sign है उन बच्चों के लिए जो पढ़ाई कर रहे हैं ये ध्यान रखना महरबानी करके ये तुवा मत मांग के जाना के उपर वाले paper आसान दे दे अगर paper आसान दिया और question आया two plus two का answer दो तो जिसने पूरे चार महीने छे महीने कोचिंग करी वो क्या answer देगा इसका टू प्लस टू का बताओ ना जी ह्यांजी बुलाइब कर दू प्लस टू बार रहा है जी अधो बार Thanks for one ये तो बताइगा और जिसने पढ़ाई नहीं करी वो भी टू प्लस टू का answer क्या देगा तो अगर easy पर आ जो पढ़ाई कर रहा है तो जिससे कम से कम नहींद पढ़ रहे हैं वो तो छटें competition से पढ़ने पढ़ने वालों में रह जाए है हां उससे आगे एक अपनी दुआ पूरी कर से तो उपर वाले पेपर टाफ आये आला पेपर टाफ आये लेकिन मुझे आता हो इतनी दुआ मांग लो है तो इसलिए तो अच्छा पेपर उसमें क्या होता है महां पे जब पेपर वह आता है उसमें हमें कैल्कुलेशन पहुती चल्दी गन्यों जिससे ज़्यादा कुशन तो बच्चे एक्जाम के बाद क्या कहते हुए निकलते हैं कि सर पेपर तो ईजी था लेकिन मेरे 20 कोशन रह तो जिसके कम कुशन रहे होंगे उसके चांसे ज्यादा कुशन नहीं रहने चाहिए तो खैर हम कोशिशी करेंगे के क्लाइन में अपना कुशन सो अब हमारे पास क्या था हम से पूछ रहा था कि इंट्रेस्ट बताओ अमाउंट है 6600 और प्रिंसिपल आया है 6000 तो इंट्रे 6600 वह वापस कर रहा है जबकि लिया था 6000 तो कितना एक्स्ट्रा दिया था उसने 600 तो इंट्रेस्ट ही निकालना था सर कुछ आया समझ में इसको जहां भी प्रॉब्लम लगे पूशते है ठीक है शर्माना नहीं खाते वक्त और पढ़ते बद हम अके लिए होने चाहिए कि अगर शर्म करेंगे शाती पिया में चले गए और महां शर्म करी तो बात में जाके बहुत लाला चाता है बहुत अफसोस होता जब एक रस्गुला और खाले था तो अच्छा रहता है अब तो लॉकडाउन चलना रस्गुले काम होते हैं इसी तरह से पढ़ते वक्त ही ए अब कोशिशन क्या आता है यह कौशिशन बहुत आता है बहुत जादा यह दे किया कोशयन का यह दे करो इस से हमें क्या मिल रहा है क्या क्या इनकोमेशन इसके अंदर है A sum of money becomes four times in twenty years, add simple interest, find the rate of interest, यह आप से कहा है। A sum of money becomes four times in twenty years, add simple interest, find the rate of interest, तो क्या-क्या इसके अंदर है, है तो कुछ नहीं, अगर हम कड़ें तो कुछ दिया आई नहीं है, तो मजाग कर रहा है, लेकिन ठीक है, अब मजाग यह कर रहा है, तो हम भी करें हैं। A sum of money, उसर हमें नहीं बता principle कितना है, हम पी ले लेते हैं, becomes four times, उसर अमाउंट हो गया four P, yes or no, सब बताओ, अच्छा दियान से देखो एक चीज़ हो, अगर हमें नहीं पता कभी, तो आप अपनी मर्जी से सर देखो, ऐसे भी कह सकते, उसर सपोस करो मेरे पास तो 100 रुपे थ तो सर अब 400 हो गए, yes or no, आप अगर P मानना चाहो तो P से भी 100 हो जाएगा ये, अगर 100 मानना चाहो तो सर 100 से बताओ, दोनों सो हो जाए, अच्छा टाइम कितना दिया भाई भाई, भाई, अब 20 साल है, 20 साल है, 20 साल है ना, 20 साल है, आप से कह रहा था, rate of interest बताओ, ठीक है, अच्छा, अब जरा मुझे ये बताओ सब बच्चे, मुझे principle दिया वा है और amount दिया दिया तो नहीं, मतलब मैंने अपना अप suppose कर लिया, तो कोई मुझे interest बता सकता है, कितना होगा, 300, 300, अगर हम 100 में सोच रहे हैं, तो 300 है ना, और अगर पी में सोच रहे हैं, तो 4P minus P is equals to 3P, yes or no, yes sir, that's it, तो ये हमारे पास, हमें दोनों से solve कर रहा हूं, P से भी और 100 से भी, तो हमारे पास क्या होता है, बच्चे, simple interest is equals to, देखो मुझे लिखना था, इतना ही लिखना था जो मैं यहां से चुरू कर रहा हूं, interest is equals to, principle, rate, time, upon 100, इतना लिखना था भाई से, और यहीं पर calculate भी करना है, चीक है, इतने में ही calculate करना, इतना ही लिखके, P से P cancel, yes or no, yes sir, 20 से कितने time, 5, 5 को 3 से multiply करो, कितना, आर मेरा कितना आ गया, सिर्फ मुझे कितना लिखना है एक्जाम में, इसी की तैयारी करनी, अब आप यह देख लिए कितने second में लिखा गया है यह वाला box, ठीक है जी, चलो, देखो जा, बिटे पीछे से आवाज आ रही है, प्लीज म्यूट कर लिए गीजिए, अब अगर कि इसको इसथा कि नहीं सर मेरा इंट्रेस्ट तो 300 है, ठीक है 300 है, और मेने प्रिंसिपल लिया था सर 100, ठीक है सर मेने 100 लिया था, यह हो गया principal rate कितना है, नहीं मालुम TIME कितना है, सर 20 साल upon 100, अभी भी मेरे àंसर पर फर्ख नही पड़ेगा, प्लीज दियान से देख लिजे इस zero से ये zero cancel इस zero से ये zero cancel two से ये fifteen time जाएगा answer कितना आया वही ten percent समझ में आई क्या कोई बास yes sir आ रही है चलो आगे बढ़ते ये अच्छा question बहुत आता है आउ जी सर देखते हैं question ये भी बहुता है और मैं इन सब की tricks हैं इन सब के shortcuts हैं मैं मना करते हैं simple जो आपको आता है उससे करिए जिससे आपको बार-बार हर चीज नहीं याद रिखनेंगी जोगना इतना तो टाइम होता है दस सेकंड वी सेकंड तो हर एक्जाम में होते हैं और तस भी सेकंड में calculate curling तो थोड़ा सा बचिए शॉर्ट कट से ट्रिक से बेसिक पे रहिए बिल्कुल देखो यह again same question a sum becomes two time in five year at certain rate of interest find the time in which the in which the same amount will be eight times at the same rate of interest तो यह हमारे पास क्या है उसके हम बात करेंगे a sum becomes principle कितना है नहीं पता becomes two times amount हो गया 2p सब अच्चे ध्यान से देखें अगर principle पी था amount 2p था तो interest कितना हुआ प्रेटे आवाज नहीं आपको समझ में नहीं आ रहा है तो simple interest हो गया पी यह सर नो सब बच्चे बताओ यह सर अच्छा च्छा आप से कह रहा है इन five years तो time हो रहा है five years ऐसे ही निकालना है सबसे पहले अपने language से इस सम नहीं मालूं विकम्स तू ताइम्स ओके टूपी कितने टाइम five years at a certain rate of interest rate का भी हमें नहीं आरी मान दो यह मर पास तो आप से अब इसके बाद भी कहनी चल रही है तो कहनी चल रही तो से दुबारे से आगे बढ़ते हैं find the time time बताई इन विजदा सेम अमांट वहीं अमांट विकम्स एट ताइम्स एट ताइम्स हो जाए तो इंट्रेस हो गया seven time seven at the same rate of interest इसी वाले rate of interest को तो दो अलग-अलग चीज़े चल रही है होगा क्या पहले वाले case से rate निकाले और उस rate को यहां यूज करें पहले वाला ही principle है ठीक है उसका interest दिया वा है तो इस बार time निकाले तो पहले वाले में निकालना है बच्चे हमें rate बात यह है सारी पहले वाले में जो है हमें rate निकालना है और rate को फिर यहां यूज करना है और दूसरे वाले में निकालना है time तो देखो कैसे कर था रेट मालूब नहीं था थी फाइव यह था अपोन अंडेट हमें तो इतना ही लिखना है जब आप प्रैक्टिस कर लोगे तो इतना ही बॉक्स लिखना है इसे देखो कैसे कहले हैं पी से पी पाइव से ट्वेंटी यहां चला जाएगा तो मेरा जो रेट है वो ट्वेंटी आ जाए आ गया सर तो यहां हो गया ट्वेंटी अब यहां सिंपल इंट्रेस्ट है सेवन पी प्रिंसिपल है पी रेट मेरा आ गया ट्वेंटी यहां पे मुझे टाइम निकालना है अपोन हंड पी से पी 20 से 5 57 जा 35 कुछ समझ में आया क्या एक बॉक्स आपको ये वाला लिखना था और एक बॉक्स आपको ये वाला लिखना तो 55 10 सेकंड मिक्सिमां 15 सेकंड में आपको अपना कुश्चन करना है तर बनीवार कि यह से अजी है कि कि यह सब्सक्राइब एक कुश्चन हो तो चलो एक मिनट पहले आपको दे रहाँ अगर आपको कास कॉपी पैन है तो एक मिनट आप यूज करो इसके बाद मैं स्टार्ट करूं सबचे प्लीज ना डरना है ना शर्माना आप कर सकें तो बहुत अच्छी वार्ट नहीं कर सकते कोई बात जस्ट में के ट्राइब कर दो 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 कि यह आप लोगों ने 12.5 परचेंट तर वेरी चल देखते हैं क्या आ रहा है मैं ट्राइ करना है आंसर में नहीं येस राइड आंसर 12.5 गुट अब यह और किसी बच्चे का 12.5 परचेंट वेरी बट बड़ी और कुई बच्चा आ रिजिनिंग कौन ले रहा है प्लो होगी रिजिनिंग की क्लास कौन ले रहा है आमिर से जी आमिर से आमिर से आमिर से आमिर से चलो देखो इन्हें सटेंट टाइम नहीं पता टाइम क्या है प्रिंचिपल नहीं पता थी टाइम्स्टी पी इंट्रेस्ट हो पहले तो मेर्स का नाम से गुम जाता है फिर पूरी लेंगविज मैं कहता हूं नहीं वर्ड बाई वर्ड वहां से निकालते रहो निकालते रहो एट दा रेट ओफ रेट दिया वाए फाइफ परसुम एट वाट रेट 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 पुछ रहा है इंट्रेस्ट हो गया इन सेम डूरेशन तो जो टाइम यहां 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 से निकालेंगे टाइम और यहां निकालेंगे रेट इतना करना है तो रखो जी सीधा सीधा सरः रख दो पटा पटो पटो क्या करेंगे मैं रखते तें पटा पटो इंट्रेस्ट है 2P कि प्रिंस्पल है P रेट है 5 ताइम पता नहीं अपान हंड्रेट पी से P कैंसल 5 से 20 तकशे 20 से 2 कितना वाई कितना 40 यहां रखो सर्थ इंट्रेस्स कितना है 5P प्रिंस्पल कितना है पी रेट कितना है नहीं पता टाइम कितना है 40 अब आन्ट पी से फिर पी कैंसर 5 से 8 कैंसर तो R is equal to 100 by 8 4 से 25 4 से 2 25 by 2% जिसे आप क्या क्या रहते 12.5 परसन तो एक बॉक्स बच्चे ही है आपका और एक बॉक्स बच्चे ही है समझ में आया कुछ सर जिए सर कुछ चलो एक कुश्चन जी वे ते बूलिये जिए सेगंड पॉस्चन में से यह इस फिए सब्च्च्च बच्च्च बच्च्चा क्या रहा है मआउंस दिएत कितना है निकालना है कि तैट Küम्च सम्हाम मने कितना या था कितना यह था ह। पी कम कितने टाइम सीच थाईङ तो सिक्सथ किम्च यह खेज़ Constant अच्छा अबाउंट 6P है और प्रिंस्पल पी है तो इंट्रेस्ट कितना हुआ 5P आगे ना बस में ओके है ना तो यहां से आ रहा है जो जो बैस समझ में आया सबको एक कोशन ओड़ ले ले थोड़ी सी देखो तो दो बच्चे तो गाया वो कौन कौन गाया ओफ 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 यह देखो अभी तक तो हमने कहा था कि हमें चार में से तीन देता लेकिन वह होता क्या है वो तब होता है जब हमारे पास एक ही कंडिशन कभी कभी दो भी देता है अब देखते हैं क्या कर सकते हैं यह कौश्चान एंस इस सटेंस सम इन सटेंट टाइम ना सबस्क्राइब कर लिए इस साहिल को सरें कर लिए इस तो से क्योंटी लगाई भी रही निया पिछान क्या हो सेक्यूर्टी तो कुछ हाई नहीं है इसको सकते हैं लिंक से जॉइन कर लें साहिल का है दोबारा लिंक पे जाके जॉइन कर लिए जी नाजीम कुछ कह रहे हैं आगे साहिल नहीं यह सर्थ चलो देखो जाए आप से कहते हैं सटेंट सम इन सटेंट टाइम तो ना तो बिटे हमारे पिकम्स 500 जो आपका प्रिंसिपल है वह 500 हो जाता है यह आपका एमाउंट है प्रिंस्पल पी है यह तो सिंपल इंट्रेस्ट इस प्रिंस्पल पी है एर अमांट 500 है तो सिंपल इंट्रेस्ट इतना होगा वह प्रिंट्रेस्ट इंट्र आर अमारा दिया वह एड़ परसेंट टाइम पी दिया वह अपॉन है यह हमारे पास दूसरा आप से क्या कह रहा है एंड दा सेम सम अमांट्स तो टू हंड्रेड तो टू हंड्रेड माइनस पी है एड़ दा रेट अप्डो परसेंट पर अनम जया है यह हमारे पास हैंड जब को समझ में आया क्या पहले वाले में पर P और T गायब है, दूसरे बाले में P और T गायब है, दो एक्वेशन बन रही है, हमने दोनों ही बना दी, बासमन में आई जी नहीं आई, अब इसको solve करना है, आपकी मर्जी है P निकाल के दूसरे में रखते हैं, आपकी मर्जी है T निकाल के दूसरे में रखते हैं, मैं य अगर आप यहां डिवाइड कर रहे हों यह हमारी फिर्स्ट एक्वेशन थी हमारी से क्या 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 कर सकते हैं पी से पी से पी से प्चा क्या तू से एट गांसर तो अब यह 200-प यह तो किस से तो क्या बच्चा बच्चे 500-P 200-4 800-4P तो पी एक साइट ले लिजे यह एक साइट ले लिजे 4P-P 3P 800-500-300 पी इस इक्वास तू कि अंडेड कुछ समझ में आया गया जी यह जी वो लोग कौन सा कुछ नहां पिटे क्या पूछ करते हैं सर आप बोले कि बच्ट करें कि अंडेड़ कंपान लेकिन अमांट इस इकल टू इसंपल इंट्रेस्ट नहीं तो थी वाइंड़िए होता है अगा तो पावर है कहीं पावर नहीं पावर नहीं कैसे कह रहे है इसमें पावर आप जो आप जो कह रहे हो आप कह रहे हो सर्जी तो रसा चीज़ों को सीख लो मैंने आप से का है अमाउंट इस इक वस्तों प्लस सिंपल इंटरेस्ट एना जी यस आप क्या कह रहे हो सर्जी प्लस इंटरेस्ट की जगे रख दो पी इंटू आर इंटू पी अपोन हंड़े यह फॉर्मूला बन जाएगा यह अब सही है आप कह रहे हो सर्जी यहां से पी कॉमन ले लिए सर्जी क्या बनेगा सर्जी वन प्लस आटी बाएंटर अब एक फॉर्मूला तो यह है अमाउंट का और सर्जी एक फॉर्मूला यह है है अब क्या यह दोनें प्रॉले तेम yo मरजी आक यह आप इस तरह से करना चाहरे हैं कर सकते इसमें तो कुछ नहीं है यह ध्यान रखेगा बच्छे जो फॉर्मूला जो सिस्टम आपने प्रैक्टिस में किया है उसको यूज करना मेरा तो कहने का मतलब यह होता पहले चीज दूसरी चीज यह सम्टाइम होगा क्या अभी हम सीखेंगे भी आपको बताएंगे भी यह यह वाला होगा यह यह उप्शन से सम्टाइम तो वह तो डिपैंड करेगा कुछ फॉश्चन कि जिससे मेरा फास्ट्रेक में जल्दी से जल्दी आंसर आपको फॉर्मूले को को सबसे बढ़ा सकते हैं इसाब से हम सॉलिशन को देखेंगे कि हमें क्या करना है कि अब यह कितने सारे याद रखेंगे कि सब्सक्राइब प्रणुट तो होते हैं सर पैसिक तो एक ही रहेगा फॉर्मुला कि जो आपने मुझे पताया है यह मना कर रहा हूं उसमोडिपीकेशन को कही और से वड़ा लिया फॉर्मुला जो काम मेरा इससे चल रहा है जो काम मेरा इससे चल रहा है मुझे क्या पड़िये 20 कोशन है तो 20 मॉडिविकेशन बनाईएगा तो यह तो मर्जी आपकी है सर मुझे क्या मतलब है मैं जिस दिन आपका टैस्ट लूगा उस दिन देखूंगा कितनी जल्दी इसी कर पा रहे हो जिस दिन आपके सामने 200 कोशन सोंगे सर उस दिन देखा जाएगा कि आप कितनी जल्दी बना पा रहे हो उस प्रेशर में एक चैप्टर के 20 फॉर्मुले 20 चैप्टर के 400 फॉर्मुले याद रख लेंगे तो मुझे भी पता देना कि जब हम एक कोशन कर रहे हों थे तब वह मॉडिफिकेशन ऐसी लगता है तब हमें समझ में समय होता है कहां में मोडिफिकेशन जब सामने बीजप्टकेशन रखे तो तो इस बार इस पार इस्तमाल किया और यह उस नहीं निया है, यह यह चीपर बचाने के लिए था सश्वांग बहुत नए आप पहली यह सबसे पहला वाला कोश्चन था सबसे पहला वाला और या लास्ट कोश्चन मैने डिसक्जिए आपका दिमाग महीं अठ्कावाई कि अधि इस यह यह वाड़ी पब्ला जो ग मैंने पहला कोश्चन इसक्जिया था पारा बच की दसiza चलो है all the best आपने हिसाफ से करें मुझे उससे कोई प्रप्रम नहीं मुझे तो सेलेक्शन चाहिए कि आपको समझ में आया थोड़ा बहुत आप लोगों को चलो जी मुभारक होगर फूरा समझ में आया है तो यह वाली पीडियेव मैं आपके साथ यह कर दूंगा वीडियो का तो आप इसको दुबारा भी देख सकते हैं फिनेक्स क्लास करेंगे और एक प्रक्टिस शीट भी बेजुगा आपके तो जिस्ते के आप कुछ प्रक्टिस कर सकते हैं तो आप प्रक्टिस शीट भी डाल बात चलियो और अल्डबस